आज हम आपके लिए 125 sq yard की टू BHK की single storey कोठी लेके आए हैं, जो कि Amritsar के अंदर लोकेटेड है। आइए आपको प्रॉपर्टी दिखाते हैं। ये फ्रंट का मेन गेट है आठ फुट का। कोठी के अंदर आप देखेंगे तो पार्किंग स्पेस दी गई है, फ्लोर के ऊपर मार्बल लगाया गया है। ये कोठी तकरीबन छः महीने से बंद पड़ी है, इसलिए थोड़ी आपको यहाँ पे डस्ट वगैरह दिखेगी। अगर आप इसको परचेज़ करेंगे तो आपको पूरा काम कंप्लीट करके दिया जाएगा। आप देखिए साइड में बाहर एक टॉयलेट भी दिया गया है। आइए कोठी आपको अंदर से दिखाते हैं। बाहर जाली का दरवाज़ा लगाया गया है, उसके बाद मेन डोर लगाया गया है। घर के अंदर एंटर करते ही सबसे पहले लॉबी एरिया है। देखिए काफ़ी सुंदर डाउन सीलिंग का काम किया गया है। एक दीवार के ऊपर आप देखिए टेक्सचर पेंट किया गया है और प्लाज्मा टीवी की यूनिट लगाई गई है। आइए आपको ड्राइंग रूम एरिया दिखाते हैं। काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है। वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। एक दरवाज़ा बाहर की तरफ से भी दिया गया है। लॉबी के ऑपोजिट आप देखेंगे तो KITCHEN है और बैक साइड पे दो बेडरूम बनाए गए हैं। इनके साथ अटैच बाथरूम है और डक्ट एरिया है। आइए सबसे पहले आपको KITCHEN दिखाते हैं। KITCHEN के अंदर एल शेप का काउंटर लगाया गया है और पूरा वुडवर्क का काम कंप्लीट करके दिया गया है। अगर कोई थोड़ी बहुत कंप्लेंट होगी तो वो सही करके दी जाएगी आपको। आइए बैक साइड के बेडरूम दिखाते हैं। घर के अंदर पूरे फ्लोर के ऊपर विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है। बेडरूम का आपने फ्लोर देखा, काफ़ी सुंदर तरीके से बनाया गया है। ये कोठी क्लाइंट ने खुद अपने रहने के लिए बनाई थी, पर अब वो बाहर शिफ्ट हो गए हैं, इस वजह से ये कोठी छः महीने से बंद थी। अब ये कोठी उन्होंने सेल के लिए हम लोगों को बताई है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हो तो हमारे से कांटेक्ट कीजिए। बाथरूम देखिए, काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है, प्रॉपर टाइल लगाई गई है। इसी के साथ ये पीछे डक्ट एरिया है, सेफ्टी के लिए ऊपर जाल लगाया गया है। इसको आप एज ए वॉशिंग एरिया भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकंड बेडरूम देखिए, ये मास्टर बेडरूम है। बहुत सुंदर फ्लोर के ऊपर टाइल लगाई गई है। एक दीवार के ऊपर आप देखिए टेक्सचर पेंट किया गया है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। इस कमरे के अंदर आप देखिए आठ फुट बाय दस फुट की एक फुल हाइट की पूरी वार्डरोब बनाई गई है।
इसके साथ भी अटैच बाथरूम है। अगर आपको ये कोठी पसंद आती है तो आप हमारे से बताइए, हम लोग आपको यहाँ की विज़िट करवा देंगे। इस कोठी के अंदर आप लोगों को दोबारा से पेंट करवा के दिया जाएगा और सैनिटरी की फिटिंग के अंदर कोई चीज़ मिसिंग होगी तो वो लगवा के दी जाएगी। कारपेंट्री का कोई वर्क रह गया तो वो करवा के दिया जाएगा। अगर हमारी दी हुई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Unlocksuperproperty इसी तरह की अच्छी वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं। तीन फुट की वाइट स्टेयरकेस थी, स्टेनलेस की स्टील की रेलिंग लगाई गई थी। ममटी एरिया में देखिए स्टोरेज स्पेस दी गई है, बाहर स्टील का गेट लगाया गया है। आप ये टेरेस एरिया देखिए, टेरेस में फ्रंट की तरफ आप देखिए कवर्ड बालकनी बनाई गई है, जिससे इस कोठी की काफ़ी सुंदर लुक आ रही है। प्रॉपर तरीके से वाटर प्रूफिंग करके टाइल लगाई गई है छत के ऊपर। काफ़ी बड़ा ये टेरेस एरिया है। डक्ट एरिया को प्रॉपर कवर्ड किया गया है फाइबर शीट के साथ। आसपास देखिए काफ़ी अच्छे घर बने हुए हैं, काफ़ी अच्छी ये लोकेशन पे ये घर है। ये प्रॉपर्टी 125 sq yard के अंदर बनी है और इसकी कीमत सिर्फ 27 लाख रुपए है। ये राम तीरथ रोड पर पाल एवेन्यू के अंदर लोकेटेड है। खालसा कॉलेज से इसका डिस्टेंस सिर्फ तीन किलोमीटर है। रेलवे स्टेशन से ये कोठी सिर्फ आपको सात से साढ़े सात किलोमीटर के डिस्टेंस के ऊपर है। कैंट एरिया भी काफ़ी नज़दीक है इस कोठी से। काफ़ी पीसफुल गेटेड बाउंड्री वॉल वाली ये कॉलोनी है। पुतली घर मार्केट काफ़ी नज़दीक है घर से। अगर आप इस कोठी को परचेज करना चाहते हो तो आप हमारे से कांटेक्ट कीजिए। अमृतसर के अंदर आप अगर आप कोई कोठी सेल परचेज कर रहे हैं तो आप हमारे से कांटेक्ट कीजिए। Thank you for watching my video.